हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shivcoachingclasses पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। इलेवेंथ क्लास के physics में प्यारे बच्चों चैप्टर वन चल रहा है, जिसमें हम त्रुटियों के संयोजन में गुणा में त्रुटि कैसे करेंगे यहां पर आपको कंप्लीट समझाऊंगा। त्रुटियों का संयोजन क्या है प्यारे बच्चों, जैसे एक भौतिक राशि दो भौतिक राशियों से डिपेंड है और दो भौतिक राशियों का मापन में अलग-अलग त्रुटि होता है, अलग-अलग उनका मापित मान आता है, तो दोनों की मापने में कुल जो त्रुटि होगी उसका हम संयोजन करेंगे, उनका हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, योग करेंगे, गुणा करेंगे, भाग करेंगे, तो ये कहलाता है त्रुटियों का संयोजन। कुल मिलाकर एक ही भौतिक राशि दो भौतिक राशियों पर डिपेंड कर रही है, तो उसकी कुल जो त्रुटि होगी वो अन्य दो भौतिक राशियों के त्रुटि के बराबर होगा। यही चीज बोला है। तो ये हो सकता है योग में, अंतर में, गुणा में, भाग में। तो यहां पर हम देखेंगे गुणा में। तो दो भौतिक राशि ए और बी है, ठीक है, जिनके मापित मान हम मानकर चलते हैं A plus minus del A और B plus minus del A. Del A और डेल बी उनकी निरपेक्ष त्रुटि है। यहां पर थोड़ा आप समझो, देखो जरा, ए का प्यारे बच्चों और बी का हम यहां पर बोलें इसको मापते समय या तो डेल ए अधिक हो गया या तो डेल ए कम हो गया। इसको भी प्यारे बच्चों या तो डेल बी अधिक हो गया या तो कम हो गया। ये कैसे होता है थोड़ा समझने की बात है। जैसे ए हमारा है पंद्रह, जब हमने मापा तो आ गया सोलह, मतलब ये हमारा था ए और ये प्लस डेल ए, एक की बढ़ोतरी हो गई। ये था हमारा पंद्रह, मापते समय आ गया चौदह, तो हम ए में हम डेल ए को क्या करेंगे, घटाएंगे। समझ में आया? तो यहां पर प्यारे बच्चों जब हम ए प्लस कर रहे हैं, कहने का मतलब यहां पर देखो प्लस कब कर रहे हैं, जब ए की अधिकता आ गई थी, वास्तविक मान से एक अधिक आ गया था। माइनस कब कर रहे हैं, मतलब ए में घटा रहे हैं, किसमें, ए में घटा रहे हैं। कब घटा रहे हैं, जब कम आ गया था, तब हमने वास्तविक मान देखा कि ए हमारा वास्तविक मान था, लेकिन मापित मान जो है प्लस माइनस डेल ए, ऐसा क्यों, प्लस था अधिक आ गया तो वास्तविक मान से अधिक आ गया था, माइनस था कम आ गया, वास्तविक मान से कम आ गया था। इतना आप यदि क्लियर कर लिए तो आगे चलें, समझे कुछ हम क्या कहना चाहते हैं। ए और बी दो आपके पास क्या है, भौतिक राशियां हैं, इनमें जो त्रुटियां हैं डेल ए और डेल बी है, प्लस माइनस का खेल क्यों है, क्योंकि मापन के समय में त्रुटि अधिक भी हो सकता है और त्रुटि कम भी हो सकता है, मतलब जो वास्तविक मान से वो मापते समय कम भी हो सकता है प्यारे बच्चों और अधिक भी हो सकता है। समझ में आया कुछ? आगे चलते हैं। तो दो भौतिक राशियां था, है ना, हमारा ए और बी, और उनका मापित मान हमने A plus minus del A, A हमारा भौतिक राशि है, मापा हमने अधिक या कम आया इसलिए प्लस माइनस डेल ए कर दिया हमने। बी का मापित मान B plus minus del A, जहां डेल ए और डेल बी उसका त्रुटि है, त्रुटि है, डेल ए और डेल बी क्या है, त्रुटि है। यहां तक क्लियर है, यहां तक समझ में आया। अब हम यहां से आगे चलेंगे प्यारे बच्चों यहां पर लिखना है कि इन राशियों का गुणा, देखो दो राशि हैं, इन राशियों, दो राशि प्यारे बच्चों, इन राशियों का गुणा, गुणा कैसे निकालेंगे, z बराबर a का गुणा b से करेंगे, ए बी, ठीक है। में अब z का निरपेक्ष त्रुटि कुछ अलग होगा, में z का निरपेक्ष त्रुटि, निरपेक्ष त्रुटि क्या करेंगे भैया, डेल जेड, जैसे ए का डेल ए, बी का डेल बी का मान ज्ञात करना है, ठीक है, मतलब डेल जेड का मान ज्ञात करना है। तो आगे देखते हैं प्यारे बच्चों, हमारा जो z बराबर ए बी था, z का निरपेक्ष त्रुटि हमने डेल जेड मान लिया है। तो देखिएगा जरा, हम यदि a का a plus minus del A माना है तो z का कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, z का हो जाएगा z plus minus del z हो जाएगा, ठीक है। अब देखो जरा, गुणा है तो a के जगह है a plus minus del A और b के जगह है b plus minus del B। A के जगह है a plus minus del A, गुणा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, गुणा कर रहे हैं। अब इनमें गुणा करेंगे, पूरा का पूरा गुणा करिए। जैसे देखिए a का b से तो ए बी हो जाएगा, a का डेल तो plus minus A del V, फिर भैया इसका b का इससे होगा तो plus minus B del A. देखो जरा, अब इस प्लस का प्लस से, माइनस का प्लस से, फिर प्लस का माइनस से, माइनस का प्लस से, कुल मिला के प्लस माइनस ही आएगा और डेल ए डेल बी इतना आप कर सकते हो। अब इसके आगे क्या करना है आपको, जैसे आपने देखा z बराबर ए बी था तो दोनों पक्षों में क्या करेंगे, दोनों पक्षों में z बराबर ए बी का भाग देने पर, दोनों बराबर, दोनों पक्षों में z बराबर ए बी का भाग दे देंगे। तो देखिए भाग दे दीजिए, पर z का भाग देंगे तो यहाँ पर z का z से करेंगे तो एक कट जाएगा ना, डेल z में z का भाग देंगे तो डेल z अपान z हो जाएगा। देखिए जरा ए बी का भाग देंगे तो जब ए बी का इधर भाग देंगे तो ए बी में से ए बी कट जाएगा तो यहाँ बचेगा एक प्लस माइनस, इसमें ए बी का भाग देंगे तो ए तो कट जाएगा प्यारे बच्चों, तो हमारे पास नीचे बी बचेगा। जब हम इसमें ए बी का भाग देंगे तो बी कट जाएगा तो नीचे ए बचेगा और plus minus del A del B, ठीक है, और प्यारे बच्चों आपका यहाँ पर हो जाएगा ए बी, ठीक है। ए बी का भाग दे रहे हैं, ऊपर कटने वाला कोई है नहीं। यहाँ से देखो यहाँ भी ए बी होता लेकिन हमारा यहाँ से ए था तो ए कट गया, यहाँ से बी था तो बी कट गया, सॉरी हाँ बी से बी कट गया, सिंपल है। जेड का हमने लेफ्ट में, ए बी का हमने राइट में भाग दिया है, इतना समझ में आया। अब देखो इसका जो मान है अत्यंत कम है, सॉरी जो आपका del A del B upon A B इसका मान है अत्यंत कम है, इसको थोड़ा अरेंज कर देता हूं। देखिए जरा, one plus del Z upon Z One plus del B upon B plus minus del A upon A plus minus del A upon A into del B upon B. ये बहुत सूक्ष्म मान है भाई, ये बहुत सूक्ष्म मान है, इनका गुणनफल भी बहुत कम होगा, इसलिए इसको हम उपेक्षा कर सकते हैं। एक से एक हमारा कट गया, एक से एक कट गया, तो कितना बचेगा, del Z upon Z, plus minus लेकर चलो, प्लस माइनस ले लो भाई साहब, प्लस माइनस ले लो, कोई दिक्कत नहीं। अब हम डेल ए को पहले ले लेते हैं और डेल बी को बाद में ले लेंगे, प्लस माइनस, फिर हमारा plus minus del A upon A into del B upon B, ये ए है और ये बी है। अब थोड़ा यहां से लिखना है आपको, क्या लिखना है मैं आपको बता रहा हूं कि चूंकि डेल ए अपान ए, चूंकि डेल ए अपान ए व डेल बी अपान बी का मान, का मान बहुत ही कम है, का मान बहुत ही कम है, बहुत ही कम है, अतः उनका गुणनफल, अतः उनका जो गुणनफल है, अतः उनका गुणनफल बहुत ही कम होगा, बहुत ही कम होगा, इतना लिख सकते हो। तो इस गुणनफल की, इस गुणनफल की उपेक्षा करने पर, इस गुणनफल की उपेक्षा करने पर, जरा उपेक्षा कर दो बच्चा लोग, तो कितना बचकर आएगा, डेल जेड अपान जेड, इधर बचेगा plus minus del A upon A plus minus del B upon B. इसको उपेक्षा कर दिए अपन, सभी में प्लस माइनस है तो इसको हम हटा सकते हैं, तो आपका फाइनल आ गया डेल जेड अपान जेड बराबर डेल ए अपान ए और plus del B upon B, ये आपका फाइनल आंसर आ गया। आगे लिखना है कि जब दो भौतिक राशियों को गुणा किया जाता है तो अंतिम परिणाम उनके भिन्नात्मक त्रुटियों के योगफल के बराबर होता है। जो अंतिम परिणाम में भिन्नात्मक त्रुटि, ये भिन्नात्मक है, भिन्न क्यों है? क्योंकि अंश और हर में है, अंश और हर में है, इसलिए भिन्नात्मक त्रुटि है। तो अतः हमें लिखना है तो लिख सकते हैं कि जब दो राशियों का गुणा किया जाता है तो अंतिम परिणाम में अधिकतम जो भिन्नात्मक त्रुटि है उन राशियों के भिन्नात्मक त्रुटियों के योगफल के बराबर होता है। अतः में आप लोग लिख लेना, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा स्थान है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। अतः जब कितने दो राशियों, जब दो राशियों का क्या किया जाता है, गुणा किया जाता है, गुणा किया जाता है तो अंतिम परिणाम में अधिकतम भिन्नात्मक भिन्नात्मक जो त्रुटि है उन राशियों उन राशियों के भिन्नात्मक भिन्नात्मक त्रुटियों के योगफल के बराबर होता है। त्रुटियों के आगे लिखना तो लिख सकते हो, योगफल के बराबर होता है, स्थान नहीं है यहाँ पे, योगफल के बराबर होता है। सिंपल है। तो ये आपका हो गया गुणा में त्रुटियों का संयोजन, और अगले वीडियो में भाग का हम देख लेंगे। तो प्लीज़ आप वीडियो को पसंद करें तो लाइक करना ना भूलें, शेयर करें। हर एक टॉपिक पर आपको वीडियो मिलेगा, बिल्कुल आप चिंता ना करें। चलते हैं बच्चे लोग, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।